नमस्कार मैं हूँ सौल अजबी स्वागत है आपका नेशन वन में रुकरते खवरों का 36 गर जिलार राजनात गाउं में सूबे के मुख्या डॉक्टर रमन सिम एक दिन के परवास पर अपने विधान सवा छेत के चार ग्राम धमन सारा मलपूरी मुनपार कोट बरभाडा में पहुंचे थे यहां पर उन्होंने करोडों के विकास कारियों का लोकारपन और भूमिकुजन किया आम लोगों से जन संपर कर मुख्यमंती नेविकास कारियों की जड़ी लगाते हुए चार चातराओ को लैक्ट आप देकर गाओं के बुजर्गुल लोगों को शिरीफल और शौल देकर समानित किया मुई ग्राम मलपूरी में रानी दुरगावती बलिदान दिवसकारिकरम में भी शामिर हुए बीविन कामों का लोकारपन और बूल कुजन हुआ राजनाद गाओं चिले में और राजनाद गाओं के सासाथ पूरे हमारे ग्रामिर शित्वें जिस प्रकार सरकार की योजनाओं का लाब मिला दो वर्सों में धान का बोनस 238 करोड का 178 में फसल भीमा 408 करोड का, 178 सुखराथ 125 करोड का, 2 साल का बोनस प्रस एक साल का सुखराथ जिदी सब को मिला दे तो ये निश्यत रूप से 363 करोड और 408 करोड की राशी इस जिले के किसानों के लिए रही राजनाद गाओं से सनिवर्मा की रिपोर्ट यूपी के कासगंज में मैसूर गाओं के परधान को पुलिस ने बस्टचार के मामली में गिरफतार किया है परधान गाओं वालों से इस सरकारी सुईधाय दिलाने के नाम पर पैसे एड़ था था इसका वीडियो भी सोशल मीडिया में वाइरल हुआ था परधाने की इस वीडियो का संग्यान लेते हुए डियम कासगंज ने कोतवाली सहावर में ग्राम परधान के खिलाव बस्टचार और आईपी सी की धारा 406-420 के तहन मुकदमा दर्ज कराय था जाचपर परधान पर लगे बस्टचार के सारे आरोप सत्के पाए गया और इसी को लेकर कासगंज पुलिस ने ग्राम परधान को गिरफतार कर जेल भीज दिया है कासगंज सेस और अभ्यादव की रिपोर्ट वक्त हो चला एक चोटे सब्रेक का हाँ मैं मांगलिक हूं और मैं 30 साल की होने जा रही थी मांगलिक लड़के लड़कियों की एक अकेली जेन्वन वेबसाइट इसमें है एक लाग से जादा मांगलिक प्रोफाइस और रेजिस्टर करना फ्री होर एकदम आसान अब अपना मांगलिक लाइफ पार्टनर सर्च करें मैच करें और मांगलिक डॉट कॉम पर पाएं प्रोमो कोड नीशन वन से बचते रहे अब क्या लगा है अब क्या लगा लिए हैं जल्दी पहुंचे सुल्दान पूर से राजकुमार शर्मा की रिपोर्ट उतरपदेश की जन्दपत हापूर के पिल्खुआ कोतवाली छेतर के बजड़ा खुदर में बीते 18 तारीक को गौकशी की अफ़ा को लेकर आसिफ और समय दीन की कुछ लोगों ने पिटाई कर दी थी जिसमें कासीम की स्पताल ले जाते हुए मौत हो गई थी और समय दीन अभी भी स्पताल में जिन्दगी और मौस से जूज रहा है इस पूरे मामले को लेकर हापुड में समाजवादी पार्टी की दो मंत्रियों सहीत सैक्रों कारेकरताओं ने धर्णा दिया युवाओ के सपानेता अतुल परधान ने परदेश सरकार पर आरोपियों को बचाने का रोप लगाते हुए काहे की बीजेपी देश में नफरत पहलाने की राजनेती कर रही है इसके साथी रोने सरकार से जांच कर आरोपियों के खिलाफ कारवाई करने की मांगी है मौईपूर सवार राज्य मंत्री सुधारक कश्य अपने योगी सरकार को डोंगी सरकार बताया जोट बोलने वाले लोग हैं यह जो वादा किलाफी करने वाले लोग है जो सता में जोट बोल कर हम इनसे मांग करते हैं कि कासिम के परिवार को इंसाव मिले समाजवादी पार्टी इसके लिए यह पर एक दिन का धरना परदसन यह सांकेतिक रूप से किया है अब तक कि खबरों में बस इतना ही देश दिना के दमाम खबरों के लिए बने रेने शर्मिन के साथ नमस्ता